हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। एंड uh, बहुत सारे बच्चे कमेंट्स कर रहे थे कि वीडियो क्यों नहीं डाल रहे हैं, क्या हो गया, कैसे हो गया। तो आ, कुछ प्रॉब्लम होने के कारण मैं नहीं दे पा रहा था एंड अभी भी पूरा श्योर नहीं है कि आ, मैं कर पाऊँगा या नहीं। लेकिन जिन्होंने भी कमेंट्स करे हैं, जिन्होंने भी मैसेज करा, उन सभी को तहे दिल से धन्यवाद। एंड हाँ, जो भी मैं बताने वाला हूँ बहुत ही इम्पोर्टेंट है, खास के बहुत सारे बच्चे decentralized counselling के को लेके परेशान थे। तो आज जो मैं बताने वाला हूँ वो KGEC के बारे में बताने वाला हूँ, उसके decentralized counselling का सारा प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ। बहुत सारे बच्चे jadavpur के बारे में भी परेशान हैं, तो प्लीज़ आप लोग इतना परेशान मत होइए, क्योंकि वीडियो देखिए आपको पता चलता रहेगा चीज़ें। तो अगर मैं KGEC की decentralized counselling की बात करूँ तो आप लोगों को छः दिसंबर तक और 10 पीएम तक आप लोग को सबमिट कर देना है, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इस डिसेंट्रलाइजेशन counselling का ये है कि कैंडिडेट का जो डोमिसाइल है वो वेस्ट बंगाल का होना ही चाहिए। That means कि अगर आप लोग अदर स्टेट के हैं तो आप नहीं पार्टिसिपेट कर सकते हो, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। एंड जो आपका अलॉटमेंट होगा वो वेबजी के 2020 के जो मेरिट रैंक आए थे उसी के हिसाब से होगा, इस चीज़ का भी आप लोग ध्यान रखिए। वैकेंसी पोजीशन की बात करें तो वैकेंसी पोजीशन आप लोगों को पूरा यहाँ पे दिख रहा होगा, C S C, E C E, M E, I T and E. Total general की बात करें तो 56 है, जनरल पी डब्ल्यू डी के 5 seat vacant है, ठीक है। एस सी के 24 हैं, एस सी के 3 हैं, एस टी के 5 हैं, ठीक है। तो इसमें आ, सभी कैटेगरी की पीडब्ल्यूडी में भी दिए गए हैं कि कितने हैं। तो टोटल बात करो तो 109 है एंड सी एस सी में आपको टोटल 32 है, ठीक है। आप अपने हिसाब से देख लेना जो भी आपको आ, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो तो उसके हिसाब से, और जो भी आपको ब्रांचेज चाहिए उस हिसाब से आप लोग देख लेना, ठीक है। अगर डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो डॉक्यूमेंट्स जो भी आप लोगों ने नॉर्मल counselling में दिए थे वही ज़रूरत पड़ेगा, जैसे कि printed filled in application form duly signed, उसके बाद से वेबजी का रैंक कार्ड, क्लास 10 12 का मार्कशीट चाहिए होगा एंड हर एक चीज़ जो भी पहले आपने करा था, ठीक है। PWD and S C S T जो भी बच्चे हैं उनका सर्टिफिकेट ज़रूर चाहिए, ठीक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट तो चाहिए ही चाहिए, क्योंकि <laughs> अगर वो नहीं दोगे तो पता नहीं चलेगा कि आप कहाँ के स्टूडेंट हो, ठीक है। <clears throat> ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा। इम्पोर्टेंट डेट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ध्यान रखना, ठीक है। जो date of submission of application, ठीक है, वो 6 दिसंबर को है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अभी सारे के सारी चीज़ ऑनलाइन हो रहे हैं, तो वो पीडीएफ फॉर्म में ये सब चीज़ें को ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपको कहाँ रख आ, आ, सेंड करना है। जैसे कि यहाँ पे दे दिया गया है कि other documents in PDF as stated in C through email, ठीक है।
Admission admission K G C two thousand twenty at the rate Gmail dot com इसके उसके बाद जो है date of publication of provisional merit list जो है विद इन एट्थ दिसंबर, ठीक है। Date of publication of final merit list after modification if any within ninth नौ दिसंबर को। तो ये चीज़ें आप लोग ज़रूर अपडेट रहिएगा उनके साइट पे। उसके बाद जो डायरेक्ट जो आपको सीट अलॉटेड का जो डेट है वो तेरह को देगा, ठीक है। अच्छा, आ, जो डॉक्यूमेंट्स की बात करें अगर, तो डॉक्यूमेंट्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे बच्चे आ, जो नॉर्मल counselling वेबजी के भी हुए थे उस counselling में भी बहुत सारे बच्चे फर्स्ट राउंड या सेकेंड राउंड के अंदर आ, उन्होंने अच्छे तरीके से या उनका जो स्कैनिंग के कारण जो प्रॉब्लम हुआ उसके कारण भी उनके आ, जो counselling थे वो नहीं हो पाए थे। तो इन चीज़ों का ज़रूर आप लोग ध्यान रखिएगा। अच्छा ठीक है, नेम ऑफ डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे एंड उसका फॉर्मेट भी दिख रहा होगा कि किस फॉर्मेट में देना है एंड साइज भी दिख रहे होंगे। अगर मैं colour colour passport photo of student की बात करें तो आप लोगों को वो जेपीजी फाइल में करना है एंड इसका जो साइज होना चाहिए दो सौ पचास के बी का। तो ये सब चीज़ें आप लोग को पता होगा क्योंकि जो भी नॉर्मल counselling counselling करवाए होंगे उनको ये चीज़ें पता होगा, ठीक है। परफॉर्मा के बारे में भी आप लोगों को पता है कि कैसे कैसे क्या देना है, ठीक है। अच्छा, और जितने भी डिटेल्स हैं कि यानी कि आप कोर्स कौन कौन सा आपको चाहिए होगा या स्ट्रीम सॉरी कोर्स आपको कौन सा है, बीटेक है या एमटेक है, तो ऑब्वियस है कि बीटेक के लिए हो रहा है। स्ट्रीम आपने कौन कौन सा चूज़ करा है, अगर आपने आ, चारों चूज़ करोगे, एक दो तीन चार पाँच, सॉरी पाँचों चूज़ करोगे तो पाँचों आपको लिखना पड़ेगा। आ, आपका नाम क्या है वो ब्लॉक लेटर में लिखिएगा, वेबजी का रोल नंबर, कैटेगरी, रैंक क्या है आपके, आधार नंबर, फादर्स का नाम, मदर, हर एक चीज़ लिटरली आपको भरने हैं, ठीक है। उसके बाद अगर एडमिशन फ़ी की बात करें तो एडमिशन फ़ी बहुत ही नॉमिनल है, बहुत ज़्यादा नहीं है। सी एस एंड ई सी वाले बच्चों की आ, मैं बात करूँ तो ट्यूशन फ़ी जो है आप लोग को जुलाई 2022 दिसंबर 2020 तक का जो ट्यूशन फ़ी था वो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ थे एंड एडमिशन फ़ी वन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। एंड एम ई और ई वाले के लिए सिर्फ ट्यूशन फ़ी जो है वो आपको थ्री थाउजेंड है, ठीक है, सीधे आधा हो जाता है। एंड वही आईटी वाले बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो वही अगर टोटल मैं बात करूँ तो टोटल जो भी बच्चे कंप्यूटर साइंस एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के वाले बच्चे होंगे उनको ten ten thousand two hundred fifty five rupees pay करना पड़ेगा। वही जो भी इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल वाले होंगे उनको six thousand seven hundred fifty five pay करने पड़ेंगे। और वही जो भी बच्चे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का होगा उसको सबसे ज़्यादा पे करना पड़ेगा seventeen thousand two hundred fifty five rupees. इन चीज़ों का आप लोग ध्यान रखिएगा। और हॉस्टल के बारे में क्या ही मैं बात करूँ क्योंकि मैंने पहले भी बात करा है एंड यहाँ पे आप देख लीजिएगा हॉस्टल के बारे में सही तरीके से, यहाँ पे आप लोग को रिफ्लेक्ट हो रहा होगा। और आ, आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ पे दिख रहा होगा, तो अगर किसी भी तरीके का दिक्कत होगा तो आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्मेट आप लोग को दिख रहा होगा, application form of admission in BTech first year of the session 2021 through decentralise counselling. तो जी जो भी चीज़ ज़रूरत है इसमें सभी चीज़ आपको लिखने हैं, सेल्फ सेल्फ अटेस्टेड आपको अपना फ़ोटो अटैच करने हैं हर एक चीज़, एंड देन आप उसको फिल करके सबमिट कीजिएगा। तो ये तो हो गया कल्याणी का decentralized counselling. खास कर जो भी बच्चे के रैंक बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ज़रूर आप लोग KGEC में पार्टिसिपेट कीजिए एंड बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको कॉलेज मिल जाए, ठीक है, अगर आपके रैंक बहुत अच्छे हैं। वहीं अगर बहुत सारे बच्चे आउटसाइडर मेरे से पूछते रहते हैं कि जादवपुर के अंदर या यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता के अंदर decentralized counselling होगा या नहीं होगा, तो देखिए अभी जो सिचुएशन है इस सिचुएशन के अंदर कुछ भी नहीं कह सकते कि कौन सा कॉलेज कब क्या कैसे निकालेगा, कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। और एक और बात मैं कहूँ कि जो भी होना था वो हो गया है, क्योंकि मल्टीपल counselling हुए हैं इस बार। वेबजी के ही counselling बहुत अलग अलग तरीके से हुए हैं, ठीक है। तो अगर आपको जो कॉलेज मिल गया है, मैं कहूँगा कि बहुत सारे कॉलेजेस ने तो अब फर्स्ट सेमेस्टर की पढ़ाई भी चालू कर दी है, तो आप वहाँ पे फोकस करो, ज़्यादा बेहतर होगा। क्योंकि अगर आपकी फाइव थाउजेंड से एबव रैंक है तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी अच्छे ब्रांच मिलने वाले हैं, चाहे जादवपुर की बात कर ले, चाहे यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता की बात करें, कोई भी अच्छा ब्रांच नहीं मिले मिलेगा। मेनली जो बच्चे हैं वो फोकस करते हैं C S I T E C, और वो तो मिलने से रहा, ठीक है। तो इन चीज़ों का आप लोग हमेशा ध्यान में रखिएगा कि आपके रैंक क्या है एंड आप इतना परेशान क्यों हो रहे हो, क्योंकि लिटरली मेरे पास इतने सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि decentralized counselling कब होगा, जादवपुर का कब होगा। तो एक चीज़ आप सोचो कि अगर मान लो आपके वैसे भी टेन थाउजेंड से ऊपर वाले बच्चे पार्टिसिपेट कर नहीं सकते हैं, जिनके भी टेन थाउजेंड के अंदर रैंक है वही बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, और उसमें भी हार्डली ज़्यादा से ज़्यादा आपको चार से पाँच हज़ार तक ही जाते हैं, और पाँच हज़ार वाले बच्चे आ, को प्रिंटिंग मिलता है या तो अगर आप प्रिंटिंग में इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर आप लोग पार्टिसिपेट करना अगर डिसेंट्रल decentralized counselling Jadavpur के निकलते हैं तो, ठीक है। और अगर नहीं निकलते हैं तब तो कोई भी बात नहीं, एंड आपको जो भी कॉलेज में मिला है, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा जिस टाइम में counselling चल रहा था उस टाइम में बहुत ही ज़्यादा मैंने आप लोग को अवेयर किया था, अपडेट करा था, तो जो भी कॉलेज मिला वहाँ पे आप अपना फोकस करो कि आप क्या बेहतर कर सकते हो, क्योंकि आगे आपके बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आपको कॉलेज नहीं मिले हैं अच्छे तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, ये हमेशा ध्यान में रखना। एंड मैं बार बार कहता हूँ कि आप लोगों को कोई भी डाउट आता है तो ज़रूर आप लोग बेधड़क कमेंट सेक्शन में कर सकते हो, मैंने मेल आईडी दिया वहाँ पे आप लोग कर सकते हो। तो कुछ भी करो लेकिन करो, और आप लोग को डिमोटिवेट नहीं होना कि आपको कॉलेज नहीं मिले। अब जो हो गया है वो हो गया है, क्योंकि अभी आपके पास बहुत ही you know ample chance है जहाँ पे आप लोग बहुत अच्छा कर सकते हो, क्योंकि अभी आ, आपको कॉलेज नहीं जाने होते हैं, हर एक चीज़ ऑनलाइन होता है। तो अगर आपको पर्सनली जो इंटरेस्ट है, बहुत सारे बच्चे you know different different interest होते हैं, बहुत सारे बच्चे मैकेनिकल में होते हैं लेकिन उनको कंप्यूटर रिलेटेड बहुत इंटरेस्ट होता है, तो वो चीज़ें अभी आप एक्सप्लोर कर सकते हो, क्योंकि एक बार कॉलेज खुल जाने के बाद आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं रहता है बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लोर करने के लिए। तो जो भी टाइम आपको अभी मिला है उस टाइम को एक्सप्लोर कीजिए, उस टाइम को यूटिलाइज़ कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक बात और मैं कहना चाहूँगा कि जो भी बच्चे आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं, आ, क्योंकि बहुत सारे बच्चे आ, मेरे से ये पूछते हैं कि वैसे बच्चे को आप लेके आओ जिन्होंने अच्छे अच्छे रैंक लेके लेके आए हैं, चाहे वेबजी के अंदर या जेईई मेंस के अंदर, नीट के अंदर, जिस भी किसी चीज़ के अंदर। तो जो भी बच्चे अगर आप अपना जर्नी शेयर करना चाहते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी दे दिया हूँ, वहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, आप मुझे मेल कर सकते हो, मैं ज़रूर आप लोग को रिप्लाई दे दूँगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें आप लोगों को आ, समझ में आया होगा एंड जल्दी से जल्दी जाके आप लोग आ, इस चीज़ों को इनरोल करो अगर आपके रैंक बहुत अच्छे हैं। तो एक और चीज़, आने वाले कुछ दिनों में बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ें आने वाले हैं, स्पेशली उस बच्चों के लिए जो भी बच्चे 2020 में नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि वेबसी में बहुत सारे ऐसे बच्चों को भी मैंने देखा है जिन्होंने math as well as bio दोनों लेके रखे हैं। तो जो भी बच्चे बायो, स्पेशली बायो आपके वीक हैं, या अगर आप चाहते हैं कि बायो में आप आप पढ़ते तो हैं लेकिन आपको रिवाइज़ करने में दिक्कत होता है, आपको समरी कहीं से चाहिए, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट कुछ आने वाले हैं इस चैनल पे, तो ज़रूर आप लोग स्टे ट्यून रहिएगा एंड इस चीज़ को देखते रहिएगा एंड बहुत ही हेल्प होने वाले हैं, खासकर जो भी बच्चे 2021 में नीट का एग्ज़ाम देंगे या बायो से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम आप लोग दीजिएगा तो, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये कंटेंट आप लोग को पसंद आया होगा एंड अगर ये कंटेंट पसंद आया है तो आप लोग जितना से जितना ज़्यादा हो सके वो शेयर कीजिएगा। एंड एक और इम्पोर्टेंट चीज़ की कमेंट सेक्शन के ये आ, अंदर ये भी ज़रूर बताएँ कि आप लोग किस चीज़ पे नेक्स्ट जो नेक्स्ट या जो भी आप चाहते हो या एजुकेशन से हट के या जो भी आप चाहते हो वो बताओ कि आप वीडियो किस चीज़ पे चाहते हो। ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो, हो जाएगा क्योंकि मैं उसमें बेस्ट दे पाऊँगा जो आपको ज़रूरत होगा, ठीक है। तो तब तक के लिए best of luck and take care.